ओके स्टूडेंट्स, अब हम स्टार्ट करते हैं lens maker's formula, जिसमें हम रिफ्रैक्शन निकालेंगे थिन लेंस के थ्रू। तो सपोज दैट एक कॉन्वेक्स लेंस है, अभी इसमें हमने क्या किया, इसका केवल फर्स्ट सरफेस ड्रॉ किया है, सेकेंड सरफेस को हम एब्सेंट मान के चलते हैं। This is a point object, suppose that कि ये पॉइंट ऑब्जेक्ट है और इंसिडेंट रे इस तरह से जा रही है, पॉइंट ए पर क्या कर रही है, इंसिडेंट हो रही है। यहाँ से हमने एक नॉर्मल ड्रॉ किया एन वन, जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाएगी सी वन, इस सरफेस का centre of curvature C one और पोल हमने पी वन लेट कर लिया, ये नॉर्मल हो गया। तो you know that कि अगर ये एबसेंट है सेकेंड सरफेस, तो रेज अगर इंसिडेंट होगी रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में जा रही है, तो वो normal towards to normal bent हो जाती है, यानी नॉर्मल की ओर बेंट हो गई। सपोज दैट ये इस डायरेक्शन में गई और इमेज बन गया I dash पर, यानी ओ का पहला इमेज बना कहाँ, I dash पर। ओ की पी वन से डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस, और I dash image की पी वन से डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, इमेज की फर्स्ट डिस्टेंस हो गई फर्स्ट सरफेस के थ्रू, और सी वन की डिस्टेंस पी वन से क्या हो जाएगी, फर्स्ट सरफेस का रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो इस होता क्या है, due to this the refraction at first surface, first surface के थ्रू रिफ्रैक्शन क्या होगा, अभी जो हमने स्फेरिकल के लिए फार्मूला पढ़ा था, N two upon V dash minus N one upon U is equal to N two minus N one upon R one, क्योंकि फार्मूला था N two upon V minus N one upon U is equal to N two minus N one upon R था, तो वी की जगह वी डैश हो गया और आर की जगह आर वन हो गया, ये फर्स्ट सरफेस के थ्रू रिफ्रैक्शन हो गया। लेकिन यहाँ पर हम सेकेंड सरफेस को इग्नोर नहीं कर सकते, तो मान लेते हैं कि सेकेंड सरफेस हमारा बना हुआ है। तो पहले रेज इस डायरेक्शन में आ रही थी और अब सेकेंड सरफेस जब बन गया उस पर हमने एक नॉर्मल ड्रा किया एन टू सी टू, जो कि सेकेंड सरफेस का सेंटर ऑफ कर्वेचर है, और लेंस की थिकनेस हम टी मान लेते हैं। तो अब यहाँ तक तो ये ट्रेवल करेगा टी एज इट इज इसी डायरेक्शन में, लेकिन सेकेंड सरफेस से जैसे ही रिफ्लेक्शन होगा, इमर्ज होगी लाइट एन टू मीडियम से एन वन मीडियम में, यानी डेंसर से रेयर मीडियम में, तो ये क्या हो जाएगी, नॉर्मल से दूर चली जाएगी, अवे फ्रॉम द नॉर्मल, और यहाँ इमेज बन जाएगा। मीन्स इस इमेज के लिए ये ऑब्जेक्ट का वर्क करेगा, यानी वी डैश ऑब्जेक्ट हो जाएगा, और आई की डिस्टेंस पी टू से, क्योंकि सेकेंड सरफेस के थ्रू ले रहे हैं, ये डिस्टेंस आपकी क्या हो जाएगी, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस आपकी हो जाएगी इमेज की डिस्टेंस, फाइनल इमेज की डिस्टेंस। और फाइनल इमेज की डिस्टेंस होगी कितनी, क्योंकि ये वी डैश हमने ले रखा है, ये थिकनेस हमने टी ले लिया, तो अब यहाँ से हम निकालते हैं कि आई कितना आएगा। फाइनल इमेज की डिस्टेंस हम मान लेते हैं वी है पी टू से, पी टू से कितनी डिस्टेंस मान लेते हैं कि ये वी डिस्टेंस पे है।
तो अब इस इमेज के लिए जिसका फाइनल, जिसके इमेज की डिस्टेंस we आई है, उसके लिए जो ऑब्जेक्ट होगा वो आपका आएगा इस सरफेस से I dash के लिए, क्योंकि इमेज यहाँ पहला बना था। तो P2 से I dash की डिस्टेंस निकालनी होगी। अब क्योंकि P1 से I dash की डिस्टेंस मालूम है we dash, और ये थिकनेस टी है, तो अगर हम ये टी हटा दें किसमें से, we dash में से, तो P2 से आई की डिस्टेंस मालूम हो जाएगी, P2 से I dash की डिस्टेंस मालूम हो जाएगी जो कि ऑब्जेक्ट रहेगा, ठीक है। तो P2 से I dash जो आपका आएगा, यहाँ से P2 से I dash की डिस्टेंस, ये डिस्टेंस आपकी, ये ऑब्जेक्ट हो जाएगा। ये कितना आएगा, ये आएगा we dash में से हम क्या माइनस करेंगे, टी माइनस कर देंगे, थिकनेस माइनस कर देंगे, ये ऑब्जेक्ट हो जाएगा आपका, ये फाइनल इमेज हो जाएगा। अब ये वैल्यूज रख करके हम काउंट करते हैं, तो जो सेकंड इक्वेशन आपका बनेगा in presence of second surface, वो आपका आ जाएगा फिर एन वन अपॉन, क्योंकि अब एन टू से एन वन में रिफ्रैक्शन हो रहा है, पहले एन वन से एन टू में, तो हो जाएगा एन वन अपॉन, अब जो इमेज आपका बन रहा है वो बन रहा है वी पर, तो वी हो जाएगा माइनस एन टू से रिफ्रैक्शन हो रहा है you, object यहाँ क्या हो गया है, ऑब्जेक्ट की distance V dash minus T, तो वी डैश माइनस टी लिख लेंगे, is equal to आपका क्या हो जाएगा, N two minus N one होता था तो अब हो जाएगा N one minus N two, और आप रेडियस ऑफ कर्वेचर इस सरफेस के लिए हमें कौन सा लेना होगा, सी टू लेना होगा डिस्टेंस, तो radius of curvature C two तक की लेंगे पी टू से, तो ये आपका हो जाएगा are to, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लेंगे are to, ये सेकेंड इक्वेशन हो जाएगा। तो हमें ये इक्वेशन मिल गया यहाँ से, N one upon V minus N two upon V dash minus T is equal to N one minus N two upon R two. अब थिन लेंस की यहाँ बात की जा रही है तो थिन लेंस के लिए थिकनेस बहुत ही कम मान के चलेंगे, निगलेक्ट मान के चलेंगे, तो वी डैश माइनस टी को हम वी डैश लिख सकते हैं। तो यहाँ हमने चेंज कर दिया, यहाँ वी डैश लिख दिया। Now see in this equation and in this equation, equation number one and equation number third, ये है माइनस में N two upon V dash, ये है प्लस में N two upon V dash. अब दोनों को ऐड कर देंगे तो ये वाली चीज़ें क्या हो जाएंगी, कैंसिल हो जाएंगी, ठीक है। बचेगा क्या, N one upon V minus N one upon U is equal to N two minus N one upon R, ठीक है, plus N one minus N two upon R. तो ये इक्वेशन हमारे पास आ गया। यहाँ से हम N two minus N one common ले लेते हैं, तो N two minus N one यहाँ से जाएगा वन अपॉन आर वन, और यहाँ एन टू माइनस, पहले यहाँ है N one minus N two, N two minus N one करना है, माइनस कॉमन लेंगे और फिर ये बाहर, तो ये आ जाएगा माइनस में वन अपॉन आर टू, ठीक है। यहाँ से हमने एन वन कॉमन किया, एन वन को ट्रांसपोज कर दिया राइट साइड में, तो N two upon N one आ गया, और N one upon N one कितना हो गया, वन हो गया। N two upon N one we know that क्या होता है, refractive index of second medium with respect to first medium, तो एन वैल्यू हमने पुट कर दी, तो ये हो गया one upon V minus one upon U is equal to N minus one, one upon R one minus one upon R two. ये एक इक्वेशन आ गया थिन लेंस के लिए। अब मान लेते हैं कि ऑब्जेक्ट को हमने कहाँ रखा था, इन्फिनिटी पे, तो इमेज कहाँ बनता है, फोकल लेंथ पे, यानी फोकस पे बनता है। ये वैल्यू हम रख दें तो वन अपॉन एफ में एक फार्मूला आ गया जो कि lens maker formula है, ठीक है। ये आपका lens maker formula यहीं पे आ गया। अब अगर यही इक्वेशन जो ये आया था इक्वेशन नंबर फोर और ये आया है जो इक्वेशन नंबर फाइव कंपेयर करें तो राइट साइड दोनों के बराबर है, लेफ्ट साइड बराबर हो जाता है, यानी आ जाता है one upon V minus one upon U is equal to one upon F. ये लेंस का फार्मूला आ गया कॉन्वेक्स लेंस का। ये जो रिलेशन आता है इसको Gaussian form of lens equation कहते हैं। तो कभी-कभी क्वेश्चन में ये पूछ लेता है कि Gaussian form of lens of equation क्या है, ठीक है। तो आई थिंक आप कर ले जाएंगे।